नमस्कार दोस्तों, Pan India Films पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। यूं तो आप जानते हैं कि मौजूदा समय में पूरे भारत के अंदर साउथ की मूवीज का बोलबाला है और शायद ये बात बॉलीवुड वाले भी अच्छे से जानते हैं। तभी तो उनके द्वारा पिछले काफी समय से साउथ की मूवीज के हिंदी रीमेक्स बनाए जा रहे हैं, क्योंकि दमदार स्टोरी की वजह से ये हिंदी रीमेक्स एक बड़ा हिट साबित होते हैं। तो चलिए जानते हैं कुछ ऐसी फेमस साउथ मूवीज के बारे में जिनके बॉलीवुड में हिट रीमेक्स बनाए गए हैं। नंबर बारह, रामजी राव स्पीकिंग। ये फिल्म है मलयालम कॉमेडी थ्रिलर फिल्म और शायद ही आपको जानकारी हो कि इसे उन्नीस सौ उनासी में रिलीज किया गया था। इस फिल्म का लेखन और निर्देशन सिद्दीकी लाल ने किया था और इस फिल्म के मुख्य किरदार साई कुमार, मुकेश इनोसेंट और रेखा ने निभाया था। उस समय में भी ये फिल्म कमर्शियली काफी सक्सेसफुल रही। इसको अलग अलग नाम से कन्नड़ा, तमिल, तेलुगु, उड़िया और हिंदी में रीमेक किया गया। साल दो हज़ार में बॉलीवुड में इसे hera pheri के नाम से रीमेक किया गया था। इसका निर्देशन प्रियदर्शन ने किया था और मुख्य किरदार में अपनी एक्टिंग से सबको हंसाने का काम सुनील शेट्टी, akshay kumar, तबू और परेश रावल ने किया था। वैसे आपको बता दें कि इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर लगभग साढ़े सत्रह करोड़ रुपए की कमाई की थी। नंबर ग्यारह, थुपाकी। साल दो हज़ार बारह में तमिल लैंग्वेज में रिलीज हुई थुपाकी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसका निर्देशन और लेखन ए आर मुरुगदोस ने किया और इस फिल्म के मुख्य किरदार में vijay, काजल अग्रवाल और विद्युत जामवाल हैं। और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर लगभग एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। इसे भी बॉलीवुड द्वारा रीमेक किया गया। हिंदी लैंग्वेज में इसका नाम Holiday a soldier never off duty है। लेकिन क्या आपको पता है कि इसे भी तमिल की थुपाकी के डायरेक्टर ए आर मुरुगदोस ने ही डायरेक्ट किया है। हालांकि इसके लीड रोल्स में आपको akshay kumar, सोनाक्षी सिन्हा, फ्रेडी दारूवाला, सुमीत राघवन और गोविंदा की एक्टिंग देखने को मिलती है। यह फिल्म न सिर्फ इंडिया में बल्कि वर्ल्ड वाइड काफी हिट रही थी और इसकी टोटल अर्निंग एक सौ सत्तर करोड़ रुपए रही थी। नंबर दस, गजनी। दोस्तों, आमिर खान की बहुत चर्चित गजनी फिल्म की बात करें तो इसकी कहानी भी तमिल फिल्म गजनी से ही ली गई है, क्योंकि तमिलनाडु में यह मूवी काफी हिट हुई थी, जिसको देखते हुए ही बाद में इसे एक्शन थ्रिलर फिल्म के रूप में दो हज़ार आठ में बॉलीवुड के द्वारा रीमेक किया गया। तमिल और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में इस फिल्म का निर्देशन और लेखन ए आर मुरुगदोस ने ही किया है। तमिल रीमेक में इसके लीड रोल में आसन थोटमकल, सूर्या और नयनतारा दिखाई देते हैं। इसके साथ ही तमिल में इस फिल्म ने पचास करोड़ रुपए की कमाई की थी। तो वहीं बॉलीवुड रीमेक में इस फिल्म का मुख्य किरदार आमिर खान और आसन थोटमकाल ने निभाया है। वैसे बॉलीवुड की इस फिल्म को कई सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं। आपको बता दें कि सौ करोड़ क्लब में जाने वाली ये पहली फिल्म थी और इसकी कुल कमाई दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए है। नंबर नौ, pokkiri. दो हज़ार छह में तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज हुई pokkiri फिल्म एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी जिसके डायरेक्टर और राइटर दोनों ही पुरी जगन्नाथ थे। इस फिल्म में mahesh babu और इलियाना डी क्रूज ने मुख्य भूमिका निभाई है और इसकी कहानी लोकल गुंडों पर बेस्ड है। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने छियासठ करोड़ रुपए की कमाई की थी। आपको शायद ही जानकारी होगी कि इस फिल्म को तमिल, कन्नड़ा और हिंदी में रीमेक किया गया। तमिल और कन्नड़ा में इसे pokkiri नाम से रिलीज किया, लेकिन हिंदी में इसे वांटेड नाम से बनाया गया था। बॉलीवुड की वांटेड मूवी का निर्देशन प्रभुदेवा द्वारा किया गया था और इस फिल्म में मुख्य किरदार salman khan और आयशा टाकिया द्वारा निभाया गया था। वैसे तेलुगु और हिंदी दोनों में विलन का किरदार प्रकाश राज द्वारा ही निभाया गया। दो हज़ार नौ में आई वांटेड फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में लगभग एक सौ अठारह करोड़ रुपए की कमाई की थी।
नंबर आठ, अर्जुन रेड्डी। अर्जुन रेड्डी दो हज़ार सत्रह में तेलुगु भाषा में आई एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म थी, जिसके राइटर और डायरेक्टर दोनों ही संदीप रेड्डी वांगा हैं। ये फिल्म अर्जुन रेड्डी की जिंदगी के ऊपर लिखी गई है, जो एक हाई फंक्शनिंग अल्कोहलिक सर्जन है जिसे अपनी जूनियर प्रीति से प्यार हो जाता है। वैसे इस फिल्म में अर्जुन रेड्डी का किरदार vijay देवराकोंडा ने निभाया है और प्रीति का किरदार शालिनी पांडे निभाती नजर आती है। अर्जुन रेड्डी का बजट साढ़े पांच करोड़ रुपए था और बॉक्स ऑफिस पर इसकी कमाई इक्यावन करोड़ रुपए हुई थी। इस फिल्म को तमिल और हिंदी दोनों में रीमेक किया गया, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में हिंदी में बनी बॉलीवुड की कबीर सिंह ने तो मार्केट में तहलका ही मचा दिया। जहां एक तरफ कबीर सिंह के किरदार में शाहिद कपूर की एक्टिंग देख सब उनके कायल हो गए, तो वहीं दूसरी तरफ मूवी की स्टोरी को काफी क्रिटिसाइज भी किया गया। इस फिल्म को भी डायरेक्टर संदीप रेड्डी वेंगा ने किया था और लीड रोल में शाहिद कपूर के साथ कियारा आडवाणी का काम बहुत सराहनीय था। और आपको जानकर हैरानी होगी कि इतने क्रिटिसिज्म के बाद भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ उनासी करोड़ रुपए का बिजनेस करने में कामयाब रही। नंबर सात, मनी चित्रा थारू। उन्नीस सौ तिरानवे में आई मनी चित्रा थारू एक मलयालम लैंग्वेज की साइकोलॉजिकल हॉरर फिल्म थी, जिसे मधु मुत्तम द्वारा लिखा गया था और फजील द्वारा डायरेक्ट किया गया था। और इस फिल्म में लीड रोल में mohanlal थे। और आपको जानकर हैरानी होगी कि यह फिल्म एक ट्रेजेडी से इंस्पायर्ड है जो नाइनटीन्थ सेंचुरी में एक सेंट्रल ट्रेवनकोर फैमिली अल्लुमूटिल थारावडु में घटी थी। इस फिल्म ने कई सारे अवार्ड्स भी जीते थे। ये फिल्म चार अलग अलग लैंग्वेजेस में रीमेक की गई थी। कन्नड़ा में इसे अर्थमित्रा के नाम से, तमिल में चंद्रमुखी, बंगाली में राजमोहल और हिंदी में इसे भूल भुलैया के नाम से बनाया गया था। भूल भुलैया को दो हज़ार सात में रिलीज किया गया था और इसका डायरेक्टर प्रियदर्शन थे। लीड एक्टर akshay kumar ने इस फिल्म में बहुत जबरदस्त एक्टिंग की थी। भूल भुलैया फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया और लगभग बयासी दशमलव आठ करोड़ की कमाई की थी। नंबर छह, bodyguard. दोस्तों दो हज़ार ग्यारह में रिलीज हुई bodyguard मूवी एक रोमांटिक कॉमेडी एक्शन फिल्म थी जो दो हज़ार दस की मलयालम भाषा की bodyguard फिल्म का रीमेक थी। bodyguard मूवी बॉलीवुड की पहली ऐसी फिल्म थी जिसने बॉक्स ऑफिस पर पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़कर एक नया रिकॉर्ड बनाया था। इस फिल्म ने पहले वीक में सौ करोड़ से ऊपर की कमाई की थी और अब तक की highest opening day gross Bollywood film है। वैसे बॉलीवुड और मलयालम दोनों फिल्म्स को सिद्दीकी ने ही डायरेक्ट किया था। मलयालम bodyguard फिल्म में लीड रोल दिलीप और नयनतारा का था। इसका बजट चार करोड़ रुपए था और बॉक्स ऑफिस पर इसकी कमाई तैंतालीस करोड़ रही। तो वहीं बॉलीवुड की bodyguard फिल्म में लीड रोल salman khan और करीना कपूर का था और बॉक्स ऑफिस पर इसका बिजनेस दो सौ चौंतीस करोड़ का रहा था। वैसे इसे कन्नड़ा, तमिल और तेलुगु में भी बनाया गया, लेकिन सबसे ज्यादा धमाल बॉलीवुड के bodyguard ने ही किया था। नंबर पांच, कंचना। कंचना मूवी को दो हज़ार ग्यारह में सबसे पहले तमिल लैंग्वेज में बनाया गया था। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म है, लेकिन अभी साल दो हज़ार बीस में इसे बॉलीवुड अभिनेता akshay kumar द्वारा लक्ष्मी नाम से हिंदी में फिल्माया गया। कंचना मूवी के डायरेक्टर और राइटर राघव लॉरेंस हैं और इन्होंने इसमें लीड एक्टर का रोल भी किया है, लेकिन कंचना नाम की आत्मा का रोल are Sarath Kumar ने किया है। इस फिल्म का बजट सात करोड़ रुपए था। बता दें कि यह फिल्म तमिल लैंग्वेज के अलावा हिंदी, तेलुगु, कन्नड़ा, बंगाली और सिन्हाला लैंग्वेज में भी बनाई गई है। ये काफी सक्सेसफुल फिल्म रही है।
वैसे इसका बॉलीवुड वर्जन भी काफी अच्छा है और इसे भी राघव लॉरेंस ने ही डायरेक्ट किया है। लक्ष्मी फिल्म में लीड एक्टर akshay kumar और कियारा आडवाणी हैं। इस फिल्म में लक्ष्मी नाम की आत्मा का रोल शरद केलकर ने निभाया था। इसे digital platform Disney plus Hotstar पर रिलीज किया गया था और यह बॉलीवुड की पहली बिग बजट मूवी थी जो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई थी। नंबर चार, किक। साल दो हज़ार नौ में रिलीज हुई यह तेलुगु लैंग्वेज की फिल्म है जिसका निर्देशन सुरेंद्र रेड्डी ने किया है। यह फिल्म रवि तेजा और इलियाना डी क्रूज द्वारा अभिनीत एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है। किक मूवी साल दो हज़ार नौ की ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक है और इसे विभिन्न भाषाओं में जैसे तमिल, कन्नड़ा और हिंदी में भी बनाया गया था। हिंदी में बने इसके रीमेक का टाइटल भी किक ही था। ये दो हज़ार चौदह में रिलीज हुई और इसमें salman khan और जैकलीन फर्नांडिस ने मुख्य भूमिका निभाई थी। इसके साथ ये फिल्म साजिद नाडियाडवाला द्वारा निर्देशित थी। काफी मिक्स रिव्यू रिसीव करने के बाद भी किक दो हज़ार चौदह की चार सौ दो करोड़ रुपए की सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्मों में से एक बन गई। वैसे बता दें कि इस फिल्म में सलमान ने हैंगओवर गाना गाया था। नंबर तीन, मर्यादा रामन्ना। साल दो हज़ार दस में रिलीज हुई मर्यादा रामन्ना तेलुगु लैंग्वेज की एक कॉमेडी थ्रिलर फिल्म थी। इस फिल्म का निर्देशन एस एस राजामौली द्वारा किया गया था। इस फिल्म में सुनील और सलोनी असमानी ने मुख्य भूमिका निभाई और शायद ही आपको पता होगा कि मर्यादा रामन्ना फिल्म में तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री की एक सुपरहिट फिल्म रही थी और इसने बॉक्स ऑफिस पर उनतीस करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस फिल्म के कन्नड़ा, मलयालम, बंगाली, तमिल और हिंदी में अलग अलग नाम से रीमेक किए गए हैं। बॉलीवुड की बात करें तो इसे दो हज़ार बारह में सन ऑफ सरदार के नाम से रिलीज किया गया था और फिल्म का निर्देशन अश्विनी धीर ने किया था। इसमें लीड रोल में अजय देवगन, सोनाक्षी सिन्हा और संजय दत्त ने काम किया। बता दें कि सन ऑफ सरदार ने बॉक्स ऑफिस पर एक सौ इकसठ करोड़ की काफी अच्छी कमाई की और हिट फिल्म की लिस्ट में शामिल हो गई। नंबर दो, drishyam. अजय देवगन की drishyam मूवी तो लगभग सभी ने देखी होगी, लेकिन क्या आपको पता है कि ओरिजिनल फिल्म नहीं बल्कि मलयालम लैंग्वेज में रिलीज हुई drishyam की रीमेक है। और आपको जानकर हैरानगी होगी कि अजय देवगन की इस फिल्म का हर एक सीन पहली फिल्म से हूबहू लिया गया है। वैसे इसे सिर्फ हिंदी में नहीं बल्कि कन्नड़ा, तमिल और तेलुगु में भी बनाया गया है। बता दें कि एक थ्रिलर फिल्म थी। ओरिजिनल दृश्य मूवी के राइटर और डायरेक्टर जीतू जोसेफ थे, जिसमें लीड एक्टर mohanlal थे, जिन्होंने अपनी एक्टिंग से फिल्म में जान डाल दी थी। ये फिल्म पांच करोड़ के बजट में बनाई गई, लेकिन इसकी कमाई लगभग पचहत्तर करोड़ रुपए थी। बॉलीवुड रीमेक की बात करें तो इसमें लीड एक्टर अजय देवगन है। इसे निशिकांत कामत ने डायरेक्ट किया। इसका बजट अड़तीस करोड़ रुपए था और इसने बॉक्स ऑफिस में एक सौ दस करोड़ का बिजनेस किया था। नंबर एक, रेडी। दोस्तों रेडी एक तेलुगु फिल्म है जो दो हज़ार आठ में रिलीज हुई। इस एक्शन रोमांटिक कॉमेडी फिल्म का निर्देशन श्रीनु वैतला ने किया। इसके मुख्य किरदार में राम और जेनेलिया डिसूजा हैं। इस फिल्म को दर्शकों से काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला और इसके साथ ही दो हज़ार आठ में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई। वैसे इस फिल्म को सेम टाइटल के साथ ही हिंदी में भी बनाया गया था और साल दो हज़ार ग्यारह में इसे रिलीज किया गया था। बॉलीवुड में बनी रेडी फिल्म को अनीस बाज़मी ने डायरेक्ट किया और इसमें salman khan और आसिन ने मुख्य भूमिका निभाई। वैसे ये तो सभी को पता है कि साल दो हज़ार ग्यारह में आई ये फिल्म साल की सुपरहिट फिल्मों में से एक बन गई। हालांकि इसे कन्नड़ा भाषा में राम और तमिल भाषा में उथामा पुथिरन के नाम से भी रीमेक किया गया था। तो दोस्तों ये थी साउथ की कुछ मूवीज जिन्हें बॉलीवुड में रीमेक किया गया। वैसे आपको इनमें से किस मूवी का रीमेक सबसे ज्यादा पसंद आया, हमें कमेंट करके बताइए।
और हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.